Hello friends, Trade Learners channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको 23 नवंबर के लिए दोस्तों 23 नवंबर के लिए इम्पोर्टेंट nifty और bank nifty के लिए जो है दोस्तों इम्पोर्टेंट रेट्स दूंगा। और दोस्तों ये काफ़ी हेल्पफुल होंगे ऑप्शन सेलिंग करने में दोस्तों, और अच्छा खासा stock market से return बनाने के लिए, जो कि आपको intraday बेसिस पर return मिल सकता है, या आप अपनी लॉन्ग पोजीशन रखते हैं तो उसमें भी आपको हेल्प करेगा। अब देखिए दोस्तों आज जो है, आज था 22 नवंबर का दिन, ठीक है, 22 नवंबर का दिन था और आपको जैसा मैंने बताया था वैसा ही हुआ मार्केट में। मैंने आपको कहा था कि यूएस के stock market को देखना, और यूएस का stock market जो है दोस्तों 0.75% से वहाँ पे जो है करेक्टेड था, ठीक है, 0.75% से यूएस का जो डाउ जोन्स इंडेक्स है वो करेक्टेड था जब मार्केट खुला था उससे पहले ही। तो मार्केट के खुलने से पहले ही देखनी होती है ये चीज़ें। और आज इंडिया का मार्केट जो है दोस्तों दो दो परसेंट से करेक्ट हुआ है, ठीक है। तो इंडिया का बिल्कुल लिंक्ड है मार्केट दोस्तों यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के मार्केट से। अब बात ये आती है दोस्तों इस मार्केट में गिरावट तो बहुत ज़्यादा हो गई है, ठीक है। अब कल के जो ट्रेड्स अगर आप लेना चाहो दोस्तों, तो एक तो ये है कि दोस्तों अगर आपने वीकली पोजीशन बनाई, जो कि मैंने लास्ट 19 नवंबर के लिए जो वीडियो बना दी थी मैंने, वो आज के लिए ही थी दोस्तों, और उसमें ही बता दिया था, तब तो आपकी जो है आपको आज ही intraday बेसिस पे ही इतना return मिल गया होगा कि मतलब अच्छा खासा प्रीमियम्स का डीके हो चुका होगा। लेकिन अगर दोस्तों आप उस पोजीशन को कैरी रखोगे अगले एक आध सप्ताह तक, तो आराम से आपको अच्छा खासा, अ, सारे के सारे पॉइंट्स आपके हो जाएंगे, जितने भी प्रीमियम्स के पॉइंट्स मिलते हैं ऑप्शन सेलिंग के थ्रू। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल इस तरीके से क्या मार्केट में गिरावट हो रही है। अब जो है यहाँ पे बिल्कुल एक हेड एंड शोल्डर टाइप से पैटर्न बन रहा है वैसे तो, ठीक है, टेक्निकल लैंग्वेज में आप ये कह सकते हो। और यहाँ पे अच्छा खासा ट्रेंड, ये अगर ट्रेंड लाइन यहाँ मैच करते हैं तो एक अच्छा खासा breakout भी दिख रहा है। अब लेकिन दोस्तों ये होता है इस तरीके से है मार्केट में कि कल को अगर यूएस का मार्केट में तेज़ी आ गई तो मार्केट गैप अप खुलेगा कल, ठीक है, गैप अप खुलेगा और एक साइडवेज कैंडल बनेगी, ठीक है, ये ध्यान रखना। मैं काफ़ी टाइम से मार्केट को वॉच किया है, इस वजह से मेरे को एक बहुत बेसिक तौर पे आइडिया रहता है। तो जो कॉल राइटर्स, अगर आप कॉल राइटिंग करते हो 18,000 के ऊपर, अच्छे उछाल के ऊपर, तो भी आपको अच्छा खासा return मिलेगा। अब जो है आने वाले कई दिनों तक intraday बेसिस पे भी अगर आप टाइम डीके का फ़ायदा भी उठाना चाहते हो तो भी 18,000 पे कॉल राइटिंग करते रहो, सबसे बेस्ट पॉइंट है अभी 18,000 का पे कॉल राइटिंग करना। दूसरी जो चीज़ मैं कह रहा हूँ दोस्तों वो ये है कि देखिए ये आरएसआई का नीचे दिख रहा होगा आपको सेक्शन, आरएसआई वाला सेक्शन है ये जो है दोस्तों, अभी जो है अपने 30 के लेवल के नीचे नहीं पहुंचा है, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा इधर कर एक मिनट बताने की कोशिश करता हूँ आपको। ये जो है दोस्तों आप यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे ये चार्ट में ये थर्टी के लेवल के नीचे नहीं पहुंचा है। जिस दिन ये जो है आरएसआई का लेवल थर्टी के नीचे पहुंचेगा उसके बाद में एक अगेन बाइंग शुरू होएगी, ठीक है। ऐसा ही होता है मार्केट में और ऐसा काफ़ी टाइम से हो रहा है, ठीक है। ये कभी-कभी बड़ी करेक्शंस आती है, हमको इसका फ़ायदा उठाना चाहिए एज अ ट्रेडिंग की तरह भी। और दोस्तों ये जो है ये एक डिसिसिव फैक्टर होगा उसके बाद में कि क्या Indian stock market में तेज़ी जारी रहेगी या नहीं रहेगी, क्योंकि दोस्तों इसके बाद में होगा ये कि कल को जो है दोस्तों अगर आरएसआई का लेवल जो है थर्टी के नीचे आ जाता है और उसके बाद वापस से बाइंग बनती है, तो दोस्तों ये जो यहाँ पे आपको ये जो लेवल दिख रहे हैं दोस्तों ग्रीन कलर की, तो 200 का मूविंग एवरेज है और ये ऑरेंज कलर का 100 का मूविंग एवरेज है। दोस्तों मैं यही कहना चाहता हूँ आपको कि यूनाइटेड स्टेट्स के मार्केट पे ज़्यादा डिपेंडेंसी है इंडिया के stock market की। वहाँ का आधा परसेंट भी गिरेगा मार्केट तो इंडिया का जो है एक डेढ़ परसेंट गिर जाएगा, ठीक है। तो ये सब जो है कब तक चलेगा, तो मेरे हिसाब से जो है दोस्तों ये सब जो है सत्रह हज़ार से लेके सोलह हज़ार के बीच का जो जोन है यहाँ तक चल सकता है, ठीक है। इसके पीछे एक तो ये है कि आरएसआई जो है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स होता है, ये आरएसआई इंडिकेटर भी बोलते हैं। तो ये जब तीस के नीचे आ जाएगा तो आपको वहाँ तक का वेट करना पड़ेगा तीस के नीचे आने का, एक तो वो, और दूसरा दोस्तों इस पूरे मार्केट में जो है अभी आप सिर्फ जो भी स्ट्राइक प्राइस चूज़ करना चाहते हो वो चूज़ करो, लेकिन दोस्तों कॉल राइटिंग के ही ट्रेड्स लो, ठीक है। nifty पर स्पेशली अठारह हज़ार के ऊपर तो अब nifty जो है आपको कई दिनों तक नहीं दिखने वाला, ये मान के चलो, या तो साइडवेज हो जाएगा या फिर दोस्तों मार्केट में थोड़ा बहुत यहाँ तक उछाल आ जाएगा, लेकिन एट द एंड जो है अगर वीकली एक्सपायरी के लिए या आपने इंट्राडे बेसिस पे भी ट्रेड लिया तो हर उछाल के ऊपर, उछाल के ऊपर ध्यान रखना दोस्तों। अब मैं उछाल से मतलब भी समझा देता हूँ आपको। ये पाँच मिनट का कैंडल चार्ट चल रहा है अभी, यहाँ पे देखोगे तो लास्ट जो टाइम पीरियड चल रहा था मार्केट का आज का इंट्राडे बेसिस पे, तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ से एक बढ़िया ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला है, ठीक है। उछाल का भी मैं आपको मतलब बताता हूँ क्या उछाल का मतलब होता है। अब देखो यहाँ से ये नीचे गिरावट आई है ना, अब कल को हो सकता है मार्केट जो है अगर उसमें उछाल आया तो ये जो ग्रीन कलर की लाइन है यही 200 का मूविंग एवरेज अभी भी है पाँच मिनट के कैंडल चार्ट पे भी, तो यहाँ पे से भी फिर से अगेन सेल ऑफ शुरू होएगी। तो अगर मान लो अगर कल को जो है nifty सत्रह हज़ार छः सौ के ऊपर पहुँचा, ठीक है, इस जोन में पहुँचा, ये आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि एक तो यहाँ पे ग्रीन कलर की ये 200 डे का मूविंग एवरेज वाली लाइन है, दूसरा ये है कि nifty अगर कल उछाल के साथ में सत्रह हज़ार छः सौ पे पहुँचा तो यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेशन के बाद में वापस गिरावट शुरू होएगी, ठीक है। ऐसा होता है आमतौर पर अगर आप रेगुलर trading करते हो या फिर आप रेगुलर stock market को वॉच करते हो, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये आप एक सही पॉइंट की तलाश करेंगे और उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे भी देखा करें कि ये आरएसआई में कहाँ तक पहुँचा है। आरएसआई में जो है सत्तर और तीस का लेवल जो है इम्पोर्टेंट होता है और ये काफ़ी हेल्प करता है ऑप्शन सेलर्स की, इवन ऑप्शन बायर्स की भी काफ़ी हेल्प करता है ट्रेडिंग करने में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों <clears throat> nifty के बारे में आपको समझ में आया होगा। अभी दोस्तों nifty हो चाहे bank nifty हो, दोनों पे कॉल राइटिंग के ही ट्रेड्स लें और वो भी तभी लें दोस्तों जब यूएस का stock market जो है गिरावट शो करता है। अगर यूएस के मार्केट में गिरावट नहीं आती है तो आप ट्रेड बिल्कुल भी नहीं लें कॉल राइटिंग का, नहीं तो वो कॉल राइटिंग ही बहुत ज़्यादा नुकसान भी दे सकती है, ठीक है। तो अभी देखिए दोस्तों bank nifty पे भी वही हाल हुआ। मैंने आपको थर्टी नाइन थाउजेंड की कॉल राइटिंग करने के लिए बोला था उन्नीस नवंबर के दिन, ठीक है, जो कि आपको आज अप्लाई करना था अगर बाईस नवंबर की बात करें। <clears throat> तो दोस्तों ये थर्टी नाइन थाउजेंड से थर्टी एट थाउजेंड के बीच का जो जोन है, इस पे आप वीकली बेसिस पे जो है लगातार कॉल राइटिंग कर सकते हैं। और अगर आप कॉल राइटिंग करते रहेंगे तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको अच्छे खासे रिटर्न देखने को मिलेंगे। आपको जब वीकली एक्सपायरी आएगी तब तक में सारे प्रीमियम्स जो है डिके हो चुके होंगे और ऑप्शन सेलिंग करके जो है अच्छा खासा आपको बेनिफिट मिल जाएगा। तो स्ट्राइक प्राइस यहाँ पे रखें आप thirty eight thousand to thirty nine thousand की, लेकिन जो है उस हेजिंग भी करके रखें, हेजिंग बहुत मस्ट होती है। तो आप जो है हेजिंग जो है सौ से दो सौ पॉइंट के गैप पे कर सकते हो, ठीक है। अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल के तौर पर आपने कल को जो है थर्टी एट थाउजेंड की स्ट्राइक प्राइस पर यहाँ पे कॉल राइटिंग की, क्या थर्टी एट थाउजेंड की स्ट्राइक प्राइस पे कॉल राइट कॉल को सेल किया, तो साथ में हेज किसको करोगे तो thirty eight thousand one hundred, two hundred या थ्री हंड्रेड, जो भी आपकी रिस्क लेने की क्षमता है उसके हिसाब से जो है कॉल को बाई करके आप हेजिंग करोगे। और मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आने वाले दिनों में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स मिलते हुए दिखेंगे और बढ़िया पैसा बनेगा। और इसी तरीके से बनता है पैसा दोस्तों, ऑप्शन सेलिंग विद हेजिंग करो, करते रहो और बढ़िया पैसा बनाओ आप nifty में भी और bank nifty में भी। तो चलिए दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिली होगी और आप काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल होंगे। हमारे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेजेस के साथ भी कनेक्ट हो जाइए और वहाँ पे दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट लर्निंग्स जो है प्रोवाइड की जाती है stock market से रिलेटेड। तो telegram channel सभी के लिंक जो है दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर के ज्वाइन करो उसको और फ़ायदा उठाओ दोस्तों फ्री एजुकेशन सर्विस का। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो के साथ एंड तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।